सरकारी कर्मचारियों के लिए बुरी खबर है, पच्चीस हजार पेंशन धारकों को बड़ा झटका लगने जा रहा है। इसके बाद अब आपको पेंशन की राशि उतनी नहीं मिलेगी जितना पहले मिला करती थी। करीब पच्चीस हजार पेंशन धारकों के पेंशन में कटौती की जाएगी। इतना ही नहीं बल्कि और भी कई बड़े बदलाव पेंशन धारकों के लिए किए जा रहे हैं। तो आपको बताते हैं आगे खबर में कि कैसे लोगों को अब कम पेंशन दिया जाएगा और अगर आपको जो पेंशन अभी मिलता है उसे आगे भी जारी रखना है तो उसके लिए क्या कुछ करना होगा। ईपीएफओ यानी कि एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा अब पच्चीस हजार पेंशन धारकों को एक बड़ा झटका दिया जा रहा है। और ये क्यों दिया जा रहा है, ये बड़ा कदम क्यों उठाया गया है, ईपीएफओ ने क्या कुछ नया नियम निकाला है, आपको सब कुछ विस्तार से आगे की रिपोर्ट में हम बताएंगे। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। पेंशन धारकों के लिए जरूरी खबर है, पच्चीस हजार पेंशनधारियों की पेंशन अब कम हो सकती है। इसको लेकर ईपीएफओ ने नया नियम निकाला है, जिसके बाद अब पच्चीस हजार पेंशन धारकों के पेंशन में कटौती की जाएगी। जो अमाउंट आपको पेंशन के तौर पर अभी तक मिला करता था, हो सकता है आने वाले महीने से आपको वो अमाउंट ना मिलकर आपका पेंशन कम कर दिया जाए और आपके बैंक अकाउंट में हर महीने कम अमाउंट भेजा जाए। जी हाँ, पेंशन फंड बॉडी ने इसी महीने से पच्चीस हजार लोगों की उच्च पेंशन पर रोक लगाने का आदेश जारी कर दिया है, जिसके बाद अब खबरें ये भी चल रही हैं कि इस फैसले का जमकर विरोध भी किया जाएगा। मतलब ये है कि पच्चीस हजार लोग अब ये कैसे सह पाएंगे कि अचानक से उनका पेंशन कम हो गया। इसका विरोध होना लाजमी है और इसके विरोध में काफी लोग उतरेंगे, जिसका सामना ईपीएफओ को करना पड़ सकता है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के करीब पच्चीस हजार पेंशनधारियों के पेंशन पर तलवार लटक रही है। मतलब ये है कि उनका पेंशन अब कम कर दिया जाएगा, कटौती कर दी जाएगी। रिटायरमेंट फंड संगठन के द्वारा ये जानकारी साझा की गई है कि स्थानीय अधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि जो भी लोग साल दो हज़ार चौदह से पहले रिटायर हुए हैं उन्हें अब उच्च पेंशन देना बंद कर दिया जाना चाहिए। इतना ही नहीं बल्कि उन्हें एक खास व्यवस्था के तहत जितनी भी और ज्यादा राशि दी गई है उसे भी रिकवर करने का आदेश दिया गया है। इस पूरे मामले को लेकर ईपीएफओ ने एक सर्कुलर भी जारी किया है, जिसमें संगठन के द्वारा ये कहा गया है कि ऐसे सभी मामलों की समीक्षा की जाएगी। साल दो हज़ार चौदह के एक सितंबर से पहले रिटायर हुए लोग जितने भी हैं जिन्होंने अभी तक उच्च वेतन पर पेंशन की सुविधा का लाभ नहीं उठाया है, उसे सब्सक्राइब नहीं किया है, तो उसकी भी जानकारी ली जा रही है। और जो भी लोग साल दो हज़ार चौदह के पहले रिटायर हुए हैं उनकी पेंशन में कटौती हो जाएगी। साथ ही सर्कुलर में ये भी कहा गया है कि साल दो हज़ार तेईस के जनवरी से ऐसे सभी धारक के ऊंची पेंशन पर रोक लगा दी जाए, जिसके बाद इनके पेंशन को 5000 से 6500 की सैलरी के आधार पर तय किया जाएगा। इतना ही नहीं बल्कि कर्मचारी की सैलरी तय करती है कि उनका पेंशन क्या होगा। पैराग्राफ ग्यारह तीन का भी जिक्र इसलिए किया गया है सर्कुलर में क्योंकि ये पैराग्राफ कहता है कि कर्मचारियों को वो ये अनुमति देता है कि आप महीने की सैलरी से पेंशन के लिए एक लिमिट अमाउंट में इन्वेस्ट कर सकते हैं ताकि बाद में आपको पेंशन मिल सके। इसका मतलब ये है कि पेंशन फंड से जो पैसा बढ़ाने की बात हो रही है, पेंशन में जो कटौती की बात हो रही है, ये सब कुछ उन कर्मचारियों से जुड़ी है जिन्होंने एक खास फॉर्म फिलअप नहीं किया होगा। जी हाँ, एक फॉर्म भरना होता है और अब उसी फॉर्म को जिसने भरा होगा उसको पेंशन मिलेगा और जिसने वो फॉर्म फिलअप नहीं किया होगा उसके पेंशन में कटौती कर दी जाएगी। तो अब आगे इससे जुड़ी कोई भी नई अपडेट आती है सामने तो आपको हम जरूर बताएंगे। तब तक आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में बताइए और क्या आप भी ऐसे लोगों में शामिल हैं जो ये 25,000 लोगों को लेकर खबर सामने आई है कि इनके पेंशन में कटौती होगी। तो अगर आप भी ऐसे लोगों में शामिल हैं तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर बताएं। आपकी क्या कुछ प्रतिक्रिया है वो जरूर साझा कीजिए, वीडियो को भी शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों के लिए बने रहें जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।